Hello everyone, welcome back to my channel. My name is sumansi Sahgal. Friends, जैसे कि आप लोग जानते हैं, हमारे basic to advance makeup course की थ्योरी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें कि हम लोग आपको स्टेप बाय स्टेप कुछ थ्योरी लिखवा रहे हैं, ताकि आपके आने वाले समय में जब भी आप लोग Makeup करें तो आपका ये जो पार्ट है थ्योरी का एकदम क्लियर होना चाहिए। आपको समझ होनी चाहिए कि जो आप Makeup कर रहे हैं उसमें क्या क्या चीज़ ज़रूरी होती है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब भी हम लोग Makeup करते हैं हमें फेस शेप्स की नॉलेज होना भी ज़रूरी है, हमें स्किन टोन का पता होना भी ज़रूरी है, हमें स्किन टाइप का पता होना भी ज़रूरी है, और हमें ये भी पता होना ज़रूरी है कि हमारा अंडरटोन क्या है और कौन सा कलर्स का यूज़ हम लोग आई शेड्स पे करेंगे, कौन सा पाउडर हम लोग फेस के लिए यूज़ करेंगे, किस पाउडर की क्या मतलब अहमियत होती है हमारे Makeup में, सेटिंग स्प्रे क्या होता है और आपका Makeup फिक्सर क्या होता है। बहुत सारी चीज़ें जो कि हमें पता नहीं थी और हम लोग को बहुत ज़रूरत थी इनके बारे में जानने की। इसी के कारण हमने ये सारी वीडियोज़ आपके लिए बनाई हैं ताकि आपका पूरा बेस जो है वो क्लियर हो पाए। Makeup से रिलेटेड जो भी बातें आप पूछना चाहते हैं वो आपको इस थ्योरी के थ्रू सब कुछ हमने समझाने की कोशिश की है फ्रेंड्स। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न होता है, क्योंकि हो जाता है, हम लोग नए नए हैं, हमको नहीं समझ कि Makeup क्या चीज़ है। बहुत सारे लोग ऐसे भी जुड़े हुए हैं मेरे साथ जिनको अभी नहीं पता Makeup क्या चीज़ है और वो लोग ऑनलाइन ही सीखना चाहते हैं, वो बाहर नहीं जा सकते। कभी कभी फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती है, कभी कभी घर वाले नहीं जाने देते, बहुत सारे रीजंस होते हैं हमारे बाहर ना जाने के। तो फ्रेंड्स, इन क्लासेस के थ्रू आप लोग घर बैठे सीख सकते हैं अगर आप थोड़ा सा अच्छे से मतलब आपके अंदर मोटिवेशन होनी चाहिए कि हमें सीखना है, हमें कुछ करना है, तो आप लोग सीख जाएंगे आराम से घर बैठे, क्योंकि हम लोग इतनी ईजिली तरीके से आपको बता रहे हैं। बाकी आप अगर आपके अंदर पावर नहीं है सीखने की तो आप कहीं भी चले जाइए, कितना भी पैसा लगा लीजिए, आपको समझ नहीं आएगा। आपको अगर समझ आना है तो घर बैठे भी आ जाएगा अगर आप थोड़ा सा अच्छे से दिमाग लगा के सीखते हैं। तो अगर आपने निश्चय कर लिया है कि आपको सीखना है तभी आप लोग सीख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज का एक और यूज़फुल वीडियो जो आपके लिए हेल्प करेगा Makeup को जानने के लिए, एक और नई चीज़ लेकर आए हैं आज हम लोग, जो कि है Compact और ट्रांसलूसेंट पाउडर में डिफरेंस। बहुत सारे मैसेजेस आते हैं व्हाट्सएप पे कि मैम कौन सा पाउडर ख़रीदें, कौन सा अच्छा रहेगा, Compact ले लें या हम लोग ट्रांसलूसेंट ले लें। ये मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन सा आपके लिए अच्छा रहेगा, कौन सा पाउडर आपको ख़रीदना है Makeup के लिए। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग लिखेंगे difference between compact and translucent powder. सबसे पहला डिफरेंस है Compact powder प्रेस्ड फॉर्म में होता है। क्या होता है Compact आपने सबने देखे हुए हैं, क्योंकि बहुत पहले से हम लोग Compact ही देखते हुए आए हैं। Loose powders तो हमारे अब शुरू होने लगे हैं Makeup में। तो Loose powder तो अब हम लोग यूज़ करने लगे हैं क्योंकि हर बार नई टेक्निक्स आती हैं, हमें हर बार Makeup में चेंजेस दिखते हैं। और अब ये चेंजेस बहुत जल्दी जल्दी इसलिए आ रहे हैं कि हर कोई कुछ नया करना चाहता है।
हर कोई चाहता है कि मैं इस तरीके से बता दूं कि बाकी लोग ना बता रहे हो, कंफ्यूज कर दें सबको कि क्या हमने ऐसा लगा दिया कि आप लोगों को पता ही नहीं है हमने क्या लगाया और हमारा Makeup कितना अच्छा आया हुआ है। देखिए आप, तो आप लोगों के दिमाग में फिरता रहता होगा कि क्या लगा दिया ऐसा जो इतना सुंदर Makeup लग रहा है। तो उनके हाथ का कमाल तो है ही है, वो लोग मेहनत करते हैं इस चीज़ में, वो मतलब पूरी उनको नॉलेज होती है किस तरीके से Makeup करना है, अच्छा काम करते हैं वो लोग। लेकिन नई नई चीज़ें इसलिए लाते हैं कि वो आप जैसे स्टूडेंट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके, ताकि आप लोग उनके पास सीखने जा सकें। तो हम जो सीख रहे हैं वो बेसिक टू एडवांस में सब चीज़ें आ रही हैं जो जो हम लोग आपको सिखा रहे हैं। मुझे आप लोगों को ऐसा कोई इम्प्रेस नहीं करना कि आप लोग मेरे को बोलें कि हमें आपके पास सीखने आना है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको इधर बैठे ही सिखा रही हूँ, आप लोग अच्छे से सीखिए। इन फ्यूचर हम लोग सोचेंगे एकेडमी वगैरह के बारे में, तब आप लोगों को ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे जब हम लोग खोलेंगे एकेडमी। लेकिन अभी हमारा ऐसा कोई एकेडमी का विचार नहीं है खोलने का, अभी हम लोग आपको बस यूट्यूब के थ्रू ही सिखाना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग अच्छे से समझिए ताकि आपको समझ आए। तो Compact powder आपने बचपन से ही देखा होगा, आप मम्मी वगैरह सबके पास होता था, डिब्बी में पाउडर आता था जो कि प्रेस्ड फॉर्म में होता है, चिपका हुआ होता है उस डिब्बी के अंदर ही। तो जो ट्रांसलूसेंट पाउडर होता है ये होता है पाउडर फॉर्म में, मतलब ये जैसे आप लोग देखते हैं पाउडर आप लोग नाइसिल यूज़ करते हैं, फेस पाउडर में आप लोग फेस टोन का यूज़ करते हैं, ये लूज़ फॉर्म हो गई उसकी। इस तरीके से Makeup में जो यूज़ आने वाले ट्रांसलूसेंट पाउडर्स हैं ये लूज़ फॉर्म में होते हैं। Compact powder की कवरेज ज़्यादा होती है। आपने देखा होगा कि हम लोग Compact का यूज़ करते हैं तो वो लॉन्ग लास्टिंग अच्छी होती है उसकी। पहले काफ़ी सारे लोग अपने जैसे जॉब वगैरह पे जाते थे तो Compact का यूज़ करते थे, तब फाउंडेशन का इतना यूज़ नहीं किया जाता था। पहले लोग घर से बाहर निकलते समय थोड़ा Compact अच्छे से लगा दिए, कोई क्रीम लगा ली, ऊपर Compact लगा ली, उनका काम हो जाता था। लेकिन अब जैसे जैसे चेंज आ रहा है तो लोग फाउंडेशंस का यूज़ भी करने लग गए हैं। बाहर जाने से पहले अगर फाउंडेशंस नहीं लगाते तो BBCC cream तो वो लगा ही रहे हैं, जो भी जॉब में गर्ल्स हैं वो यूज़ करती हैं इन चीज़ों का। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा Compact है ये इसकी कवरेज ज़्यादा होती थी और कवरेज होती है ज़्यादा, और ट्रांसलूसेंट पाउडर की कवरेज जो है वो कम होती है, वो इतनी लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती उसकी। इसको हम लोग जो अपना Compact है इसको हम लोग फाउंडेशन के बिना भी यूज़, जो मैंने आपको बताया था कि हम लोग बिना फाउंडेशन के भी यूज़ करते थे पहले जब बाहर जाते थे Compact powder का, अभी भी कर सकते हैं आप लोग। अगर आप लोग फाउंडेशन आप नहीं लगाना चाहते तो बिना फाउंडेशन के भी आप लोग Compact का यूज़ कर सकते हैं, अच्छी कवरिंग देता है स्किन को। लेकिन हम लोग ट्रांसलूसेंट पाउडर का यूज़ बिना फाउंडेशन के या बिना कुछ अंदर बेस दिए हम लोग नहीं लगा सकते, उसके लगाने का कोई फ़ायदा ही नहीं होगा और पाउडरी पाउडरी से हमारा चेहरा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसलिए हम लोग इसका यूज़ नहीं करेंगे बिना किसी बेस की।
Compact जो होता है ये हमको मैट फिनिश देता है, क्योंकि इसकी लास्टिंग ज़्यादा होती है। आप भी समझिए इस चीज़ को कि लास्टिंग ज़्यादा है तो क्यों है, क्योंकि हमें एक मैट फिनिश प्रोवाइड कर रहा है। इसी के साथ अगर हम लोग ट्रांसलूसेंट पाउडर का यूज़ करते हैं तो इसकी लास्टिंग जो होती है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती, लास्टिंग देता भी है। इसी के साथ जब हम लोग ट्रांसलूसेंट पाउडर का यूज़ करते हैं ये भी हमें मैट फिनिश देता है, लेकिन एक ड्यूई इफेक्ट देता है फेस के ऊपर, जैसे कि चमक रहती है फेस के ऊपर हमारे, और हमारे जो फेस है उसमें थोड़ा मैट फिनिश भी देता है लेकिन एक चमक भी रहती है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम लोगों ने जाना कि Compact पाउडर्स और जो अपने ट्रांसलूसेंट पाउडर है उसमें क्या अंतर है। अब हमें क्या ये दोनों लेने चाहिए? तो हाँ, हमें दोनों ही लेने हैं। इसमें हम लोग ज़्यादा नहीं लेंगे, दो दो शेड्स हम लोग दोनों का यूज़ करेंगे। जैसे कि एक आप फेयर टोन का Compact ले लीजिए और एक आप लोग डार्क का ले लीजिए, दोनों को मिक्स करके लगाएंगे तो मीडियम बन जाएगा। इसी तरीके से अगर आपके पास डार्क स्किन के लोग नहीं आते तो आप फेयर और मीडियम ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मीडियम का यूज़ डार्क वालों पे भी होगा। हमें थोड़ा फेयर ही दिखाना होता है डार्क वालों को, तो हम लोग मीडियम का यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप लोग एक फेयर ले लीजिए और एक मीडियम ले लीजिए अगर आपको लगता है डार्क टोन के कम आते हैं आपके पास तो। इसी के साथ अगर आपको ट्रांसलूसेंट पाउडर लेने हैं तो इससे पहले हम लोग वीडियो में बता चुके हैं कौन कौन से ट्रांसलूसेंट पाउडर आते हैं। एक आपको लेना है ट्रांसलूसेंट पाउडर जो कि कलरलेस होता है, जो कि फेयर टू मीडियम स्किन पे काम करता है, और एक आपको लेना है Banana Powder जो कि मीडियम टू डीप स्किन पे काम करेगा। इस तरीके से आप दोनों चीज़ रखिए, क्योंकि मैं आपको Makeup करते दौरान समझाऊंगी किस तरीके से मैंने Compact कहाँ लगाया और कहाँ मैंने आपका जो पाउडर है ट्रांसलूसेंट उसको यूज़ किया था। आपको समझ आएगा किस तरीके से हमको इन दोनों का यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स आज हमने समझा अंतर Compact में और Loose powder में। इसी के साथ हमारा आज का ये वीडियो कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल sumansi Sahgal को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.